Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सेवेंथ स्टैंडर्ड का science lesson number one, the living world adaptations and classification, इस लेसन का सेकंड पार्ट। फर्स्ट लेक्चर मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा होगा तो सबसे पहले तो फर्स्ट लेक्चर को देखिए और उसके बाद सेकंड लेक्चर को स्टार्ट कीजिए। तो देखिए फर्स्ट लेक्चर में हमने देखा था कि एडेप्टेशन मीन्स क्या होता है, living world, living things means क्या, एनिमल्स एंड प्लांट्स, इनमें हमें वैरायटी दिखाई देती है, उनमें जो डाइवर्सिटी दिखाई देती है वो क्यों दिखाई देती है, तो एडेप्टेशन के कारण ही हमने देखा था। और एडेप्टेशन मीन्स क्या होता है कि जो भी लिविंग थिंग्स होते हैं वो जहाँ पर भी रहते हैं वहाँ पे उस सराउंडिंग में अपने आप को एडजस्ट करने के लिए उनके बॉडी पार्ट में या फिर बिहेवियर में जो चेंज आता है उसे हम एडेप्टेशन कहते हैं। फिर हमने प्लांट्स में देखा था, उसमें हमने देखा था एक्वेटिक प्लांट्स का देखा था, उसके बाद हमने देखा था डेजर्ट प्लांट्स में किस तरीके का एडेप्टेशन होता है। और आज हम स्टार्ट करेंगे adaptation in plants of snowy regions कि स्नोवी रीजन में मोस्टली आपको किस तरीके की ट्रीज दिखाई देते हैं, जो कि उनका शेप जो होता है कोनिकल शेप होता है। Conifers like a deodar and pine जो ट्रीज होते हैं वो मोस्टली वहाँ पे मिलते हैं। और इनका जो शेप होता है वो इस तरीके से कोनिकल क्यों होगा, क्योंकि स्नोवी रीजन है तो यहाँ पे बर्फ बर्फ गिरती है और बर्फ गिरने के कारण क्या होगा, ट्री जो है ख़राब ना हो। अगर कोनिकल शेप है तो इस यहाँ पर अगर बर्फ गिरती है तो क्या हो जाएगी, नीचे फिसल जाएगी इस तरीके से स्लोप के कारण। तो इसलिए मोस्टली वहाँ पे आपको इसी तरीके की ट्री कोनिकल शेप के दिखाई देंगे। और यहाँ पे क्या होता है, एक्सट्रीम कोल्ड होता है, अगर ये कोनिकल शेप ना हो तो यहाँ पे चांसेस होंगे ट्रीज ख़राब होने के। तो यहाँ के ट्रीज़ में ये हमें क्या दिखाई देगा, एडेप्टेशन दिखाई देगा कि जिसके कारण बर्फ जो है कोनिकल शेप के कारण, स्लोप के कारण नीचे गिर जाती है। नेक्स्ट है thick bark helps the tree to withstand the cold. उनका जो बार्क होता है पेड़ के ऊपर का वो क्या होता है, काफ़ी थिक होता है, जिसके कारण पेड़ को यहाँ पे क्या होगा, प्रोटेक्शन होता है। किसके कारण, कोल्ड के कारण या फिर बर्फ़ के कारण जो ठंड लगने वाली है, या फिर ट्री ज़्यादा देर तक नहीं खड़ा हो पाएगा, लेकिन बार्क थिक होने के कारण वो क्या होते हैं, अच्छे तरीके से वहाँ पे ग्रो हो पाते हैं। नेक्स्ट है adaptation in plants of forest region. अभी फॉरेस्ट रीजन में अगर आप देखोगे तो वहाँ पे तो डिफरेंट टाइप ऑफ प्लांट्स एक ही जगह पे आपको मिल जाएंगे। कुछ श्रब्स होते हैं, हर्ब्स होते हैं, बड़े से ट्रीज होते हैं। This plants compete amongst themselves for sunlight. तो फॉरेस्ट में काफ़ी घना जंगल अगर वहाँ पे होगा तो सनलाइट इजीली नहीं पहुँच पाती है और ट्रीज़ को ग्रो होने के लिए तो सनलाइट ही चाहिए। फिर उनमें कंपटीशन होता है कि किसे जल्दी सनलाइट मिलेगा और सनलाइट पाने के लिए वो क्या होते हैं, ऊपर ऊपर ग्रो होने लगते हैं। Hence trees grow tall to get sunlight and climbers and vines grow to a great height with the support of trees. तो ये वाइन्स, क्लाइंबर्स अगर नीचे ज़मीन पर पड़े रहेंगे तो उन्हें सनलाइट बिल्कुल नहीं मिलेगा बाकी पेड़ों के कारण। तो ये क्या करते हैं, क्लाइंब करते हैं अदर जो ट्रीज़ होते हैं, टॉल जो ट्रीज़ होते हैं उनके अराउंड ये क्या करते हैं, क्लाइंब करके उनके ऊपर फिर ग्रो होते हैं। Spring like tendrils on the stem of some climbers is an example of adaptation. तो ये इन, उन्होंने क्या किया है, अडेप्ट किया है उस एनवायरनमेंट को। टेंड्राइल्स जो आते हैं स्प्रिंग के जैसे, वो क्या करेंगे, उनके स्टेम में रहेंगे तो वो क्लाइंब करने के लिए हेल्प करते हैं ट्री के ऊपर, उन्हें पकड़ के रखते हैं। तो ये होगा उसका वहाँ पे क्या, एडेप्टेशन।
अभी हम देखेंगे next adaptation in grassland plants. अगर ग्रासलैंड है तो हर जगह पे सेम ग्रास नहीं होती है, कुछ जो ग्रास होती है उनकी हाइट काफ़ी अच्छी होती है, कई जो होते हैं काफ़ी छोटे भी होते हैं, बुशेस भी वहाँ पे होते हैं और उनके जो रूट्स होते हैं वो फाइबरस होते हैं। और फाइबर रूट्स का सबसे महत्वपूर्ण अगर हम देखेंगे कि यूज़ क्या है या फिर फ़ायदा क्या होता है इसका, कि वो प्रिवेंट करते हैं सॉइल इरोजन को। सॉइल इरोजन का मीनिंग क्या होता है, अभी बारिश ज़ोर से होती है तो उसके साथ साथ क्या होगा, सॉइल बह जाती है, लेकिन वहाँ पे अगर फाइबरस रूट होते हैं तो वो क्या करते हैं, सॉइल को पकड़ के रखते हैं, जिसके कारण वहाँ पे सॉइल इरोजन नहीं होगा। Grasses in the equatorial region are very tall. यहाँ पे ग्रासेस किस तरीके से होते हैं इक्वेटोरियल रीजन में, टॉल होते हैं, काफ़ी अच्छी हाइट होती है उसकी। एनिमल्स फिर वहाँ पे कौन से मिलेंगे अगर टॉल वहाँ पे ग्रासेस है तो टाइगर, एलिफेंट्स, डियर, जो क्या करते हैं अपने आप को छुपाते हैं उस ग्रास में और उसके बाद फिर क्या करते हैं अपना शिकार ढूंढते हैं। However grasses in cold region are very short. Cold region में क्या कैसे रहेगा, यहाँ पे शॉर्ट ग्रासेस होते हैं। एनिमल लाइक रैबिट क्या करते हैं वहाँ पे ज़्यादा हमें दिखाई देंगे। Vast meadows are found in hilly areas as well as plains. तो प्लेन्स में भी कई बार हमें ये दिखाई देता है, हिली एरियाज में भी ग्रासेस होते हैं, लेकिन वहाँ पे अगेन क्या होगा, वैरायटी हमें दिखाई देगी। नेक्स्ट यहाँ पे ऑब्जर्व एंड डिस्कस में क्या दिया है, देखिए कुछ प्लांट्स जो होते हैं जैसे कि पोटैटो अगर ग्राउंड नट्स ये ये अगर हम देखते हैं तो ये कहाँ पे ग्रो होते हैं, ज़मीन के नीचे, तो उनमें कुछ एडेप्टेशन होता है या नहीं वो हमें देखना होगा। या फिर जो ग्रेप वाइन होते हैं, बिटर गॉर्ड होते हैं, तो ये किस तरीके से ग्रो होते हैं, ये अपने सराउंडिंग में कहीं पर अगर ये प्लांट्स आपको मिल जाते हैं तो उन्हें आप क्या करोगे वहाँ पे ऑब्जर्व कर, ऑब्जर्व करो और देखो कि किस तरीके से हर एक प्लांट में आपको डिफ्रेंशिएशन दिखेगा। नेक्स्ट है adaptation for ingestion of food in plants. कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस नहीं कर पाते हैं, तो खाने के लिए, फूड के लिए उन्हें दूसरों के ऊपर डिपेंड होना होता है। तो ये क्या करते हैं, जो होस्ट प्लांट है, अदर जो प्लांट्स होते हैं उनके ऊपर ये ग्रो होते हैं। Most of the plants are anchored in the ground and are autotrophic. Autotrophic का मीनिंग होता है जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करके अपना फूड खुद बनाते हैं, ऐसे जो प्लांट होते हैं वो होते हैं ऑटोट्रॉपिक। और इनके जो रूट्स होते हैं मोस्टली कहाँ पे होते हैं, ग्राउंड में होते हैं। However plants like dodder are parasitic. Dodder जो होता है ये पैरासिटिक होता है। पैरासिटिक का मीनिंग होता है दूसरे के ऊपर डिपेंड होना फूड के लिए। तो ये जो होता है ये क्या करेगा, होस्ट प्लांट पे, अदर प्लांट्स पे क्या होता है, ग्रो होता है। Dodder consist of yellow wire like stem. अगर आप साइड में पिक्चर देखोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि येलो इस तरीके का वायर लाइक उनका स्टेम होता है, लीफलेस होता है, लीफ नहीं होते, इसके कारण यहाँ पे फोटोसिंथेसिस अगेन प्रोसेस नहीं होता है, तो ये दूसरे प्लांट के ऊपर डिपेंड होगा। और ये क्या करता है, सक करता है रूट्स के थ्रू एब्जॉर्ब जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। अगर ये होस्ट प्लांट है जिसके लीफ दिखाई दे रहा है, ये प्लांट कौन सा होगा, होस्ट प्लांट, इसके ऊपर ये येलो कलर के वायर के जैसा स्ट्रक्चर जिस प्लांट का दिख रहा है, जो पैरासिटिक है, वो क्या करते हैं कि इस प्लांट के इसकी प्ला इस प्लांट के अंदर जो भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो फूड होगा, वाटर होगा, जो वेसल्स इनके क्या करते हैं, सप्लाई करते हैं पूरे ट्री को, उन वेसल से ये क्या करेंगे, अपने रूट्स को पेनेट्रेट करेंगे वहाँ पे और फिर वहाँ पे क्या करेंगे, उसको एब्जॉर्ब करते हैं और उसके ऊपर फिर ये ग्रो होते हैं। Fungi do not have chlorophyll. Fungi के बारे में आपने देखा होगा, फंजाई मीन्स क्या, जो बुरसी आती है, देखिए अगर पाव भाकरी ब्रेड आपने टिफ़िन में बंद करके तीन चार दिन के लिए रखा तो वहाँ पे वाइट कलर का सब्सटेंस आपको दिखाई देगा, उसे कहा जाता है फंजाई, जिसमें क्लोरोफिल नहीं होता है अगेन, तो इसके लिए फोटोसिंथेसिस प्रोसेस नहीं होगा और वो दिखने में भी कैसा होता है, वाइट कलर का होता है। और मोस्टली जो स्टार्ची फूड स्टफ होता है, स्टार्ची मीन्स क्या, जिसमें स्टार्च प्रेजेंट होगा और जो कि पाउडर लाइक सब्सटेंस होता है, जैसे कि आटा होगा तो भाकरी ब्रेड इसमें आटा, आटे के जैसे सब्सटेंस होता है, मीन्स वहाँ पे स्टार्च प्रेजेंट होता है। और फिर ये फंजाई जो होता है, जो बुरसी आती है, ये क्या करती है, उस स्टार्ची मटेरियल को एज अ फूड लेती है और फिर वहाँ पे फंजाई जो है वो ग्रो होता है। They have root like a fibres for absorption of food. तो उनके भी रूट होते हैं कैसे, एकदम फाइबर के जैसे, हमारे जो बाल होते हैं पतले से, तो उनके जैसे उनके रूट होते हैं जिनके थ्रू वो क्या करते हैं, फूड को एब्जॉर्ब करते हैं। Plants need nitrogen, phosphorus, potassium for growth. तो जो प्लांट्स जिनको नाइट्रोजन ठीक से नहीं मिल पाता है, डिफिशियंसी हो जाती है, तो वो क्या करते हैं, जैसे कि वीनस फ्लाई ट्रैप है, पिचर प्लांट होता है, ये क्या करते हैं, जो फ्लाई होते हैं, जो कीड़े मकोड़े होते हैं, उनको पकड़ते हैं। क्यों पकड़ते हैं? क्योंकि उनमें जो नाइट्रोजन प्रेजेंट है वो उन्हें मिल जाए, प्लांट्स को मिल जाए। जैसे कि वीनस फ्लाई ट्रैप आप यहाँ पे देख रहे हो, तो ये क्या करता है, फ्लाई को पकड़ लेता है। अगर यहाँ पे कोई फ्लाई बैठेगी उसे वो क्या करेगी, पकड़ लेगी, क्योंकि फ्लाई जो छोटे-छोटे इंसेक्ट होते हैं उनमें क्या होता है, नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है। फिर इस तरीके के जो प्लांट होते हैं वो क्या करते हैं, उन कीड़ों को पकड़ के उनका जो नाइट्रोजन है वो अपने लिए क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। Adaptations are seen in these plants which serve to at, uh, attract insect and hold them ca-, uh, captive. तो यहाँ पे इंसेक्ट को अट्रैक्ट करने के लिए इन लोगों में क्या होता है, कुछ तरीके के सब्सटेंस ऐसे निकलते हैं जिसके कारण जो अदर इंसेक्ट है वो उनके, उनकी तरफ अट्रैक्ट हो पाए, यहाँ पे आके बैठ पाए, और ये फिर क्या करेंगे, फ्लाई ट्रैप अगर है वहाँ पे तो वो क्या करेगा, पकड़ लेगा उन, uh, इंसेक्ट्स को। तो इस तरीके से ये एडेप्टेशन यहाँ पे, uh, प्लांट्स में हमें दिखाई देगा। नेक्स्ट है एडेप्टेशन इन एनिमल्स। तो जैसे हमने पहले ही देखा लिविंग थिंग्स लाइक प्लांट्स है, उसी तरीके से एनिमल्स में भी हमें एडेप्टेशन दिखाई देगा। फिर कैसे दिखाई देगा, उनके बॉडी स्ट्रक्चर में दिखाई देगा, उनके बॉडी पार्ट जो होते हैं वो जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे उन्हें मैच करने के लिए, उस सराउंडिंग में एडजस्ट होने के लिए उनके बॉडी पार्ट्स में क्या दिखाई देता है, हमें डिफ्रेंशिएट दिखाई देता है या फिर अलगपन जो होता है वो दिखाई देता है। जैसे कि अगर हम बात करेंगे किसकी, फिश की, तो फिश के क्या होते हैं बॉडी पार्ट्स अगर हम देखेंगे तो ये वर्टिब्रल कॉलम होता है उनका, विंग्स होते हैं, गिल्स होते हैं, टेल्स होते हैं, जो कि उन्हें हेल्प करेंगे पानी में किसके लिए, मूव होने के लिए, या फिर उन्हें गिल्स होते हैं सांस ऑक्सीजन लेने के लिए। What difference do you see between terrestrial and aquatic animal? Terrestrial means ज़मीन पे रहने वाला कोई एनिमल और एक्वेटिक मीन्स पानी में रहने वाला एनिमल जो होगा उनमें डिफरेंसेस आपको ज़रूर मिलेंगे। कैसे?
As compared to terrestrial animal, the skin and body shape of aquatic animal appear to have undergone changes. तो इनके बॉडी शेप ही आपको अलग दिखाई देंगे। अगर फिश है तो इसका शेप इस तरीके से दिखाई देगा, और अगर टेरेस्ट्रियल में अगर हम लेंगे कोई डॉग है तो वो इस तरीके से दिखाई देगा कि आपको नहीं, उसके बॉडी पार्ट कुछ अलग ही होगा। तो ये चेंजेस हमें यहाँ पे दिखाई देंगे। फिशेज की जो स्किन होती है कैसे होती है, वहाँ पे स्केल्स होते हैं, उनके फिन्स होते हैं जो कि उनकी बॉडी को मूव करने में हेल्प करेंगे। और दोनों तरफ से टैपर मीन्स क्या, दोनों एंड जो है वो टैपर्स इस तरह के तरीके के होंगे जिनके कारण उन्हें स्विमिंग करना काफ़ी आसान हो जाता है। Fish breathe with gills instead of nose. हमारा नोज़ होता है, हम लोग नोज़ के थ्रू ऑक्सीजन लेते हैं, लेकिन जो फिश होते हैं उनके क्या होते हैं, गिल्स, जिनके थ्रू वो क्या करते हैं फिर ऑक्सीजन लेते हैं, उन्हें हमारी तरह नो-, नोज़ नहीं होता है। And their eyes have transparent eyelid. उनकी जो आईलिड्स होती है वो कैसे होती है, ट्रांसपेरेंट, क्योंकि उन्हें पानी में भी फिर दिखाई देगा। They have air bladders within the body to help them float. Float क्यों हो पाएंगे, अगर उनके नहीं होंगे एयर ब्लैडर्स वगैरह नहीं होंगे तो क्या होंगे, पानी में डूब जाएंगे, मर जाएंगे। तो इसीलिए फ्लोट होने के लिए, स्विम करने के लिए उन्हें उसकी हेल्प होती है। Observe the bodies of the frog, duck and tortoise. तो हर एक के बॉडी पार्ट में आपको अलगपन दिखाई देगा। जैसे कि of what use are their legs to these animals. इनके लेग्स का यूज़ क्या होगा, फ्रॉग का जो, अ, फ्रॉग के जो लेग्स होते हैं इनके लेग्स का यूज़ क्या होगा, तो उन्हें जंप करने के लिए यूज़ होता है। डक के जो लेग्स होते हैं वो अलग होते हैं, पानी में डक रहता है ज़्यादा करके, तो उनके जो वेब, अ, आगे दिया हुआ है आपका, तो लेग्स के कारण वो क्या करते हैं, उन्हें यूज़ करते हैं। जैसे कि हम लोग नाव चलाने के लिए यूज़ करेंगे और उसको उस तरीके से वो अपने पैर को यूज़ करते हैं। टॉर्टोइज होते हैं तो ये क्या करते हैं, टॉर्टोइज, अ, पानी में भी रहते हैं और ज़मीन पर भी, तो ये क्या करेंगे, अपने लेग्स को चलने के लिए यूज़ कर सकते हैं ज़मीन के ऊपर। तो हर किसी के बॉडी पार्ट्स का अलग-अलग यूज़ होगा। What helps frog to breathe under water. Frogs किस तरीके से ब्रीदिंग करते हैं, तो अंडर वाटर अगर रहते हैं तो वो स्किन से, अ, ऑक्सीजन लेते हैं, ब्रीदिंग करते हैं। और अगर वो टेरेस्ट्रियल, अगर ज़मीन के ऊपर रहेंगे तो वो अपने नोज़ के थ्रू क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं। Of what use are the long hind legs of a frog. Frog के लेग्स का यूज़ क्या होगा, जो पीछे के उनके लेग होते हैं वो काफ़ी बड़े होते हैं, तो वो काफ़ी हाई जंप करने के लिए या फिर लॉन्ग जंप करने के लिए उनको यूज़ हो सकता है। Why doesn't a duck get wet in water. Duck पानी में रहते हैं लेकिन वो वेट मीन्स गीले क्यों नहीं होते हैं, तो उनके बॉडी के ऊपर क्या होता है, एक स्टिकी सब्सटेंस हम कह सकते हैं, वैक्सी लेयर होता है, जिसके कारण उनके बॉडी के ऊपर पानी ठहरता ही नहीं है, वो निकल जाता है, इसके लिए वो वेट मीन्स गीले नहीं दिखेंगे। As the frog and duck have web toes, they can use their legs like a oars. Web legs means क्या, टोज मीन्स क्या, कि यहाँ पे देखिए उंगली उनकी होती है और उनके बीच में एक पर्दे के जैसे आपको दिखाई देगा, स्किन का पर्दा दिखाई देगा, जिससे वो उंगलियां उनकी जुड़ी हुई होती है। फिर उसे as a oars means oars का मीन क्या होता है, देखिए नाव चलाने के टाइम हम लोग पानी को पीछे धक्का देने के लिए जो लकड़ी के जैसे यूज़ करते हैं उसे ओर कहा जाता है। तो ये डक क्या करेगा, अपने पैर को उसी तरीके से यूज़ करके स्विम करता है पानी में।
Water flows of the waxy feather of birds like a duck and water hen, web toes, slippery smooth skin and triangular head help frog to swim easily through water. तो ये उनमें एडेप्टेशन या फिर चेंजेस उनके बॉडीज में हमें दिखाई देगा कि जो डक होते हैं उनके वेब टोज होते हैं जिसके कारण वो स्विम कर पाएंगे, स्लिपरी स्किन होती है मीन्स वैक्सी लेयर होता है जिसके कारण वो गीले भी नहीं होंगे, और ट्रायंगुलर हेड होता है फ्रॉग का कि जिसके कारण वो ईजिली क्या करेंगे, स्विम कर पाएंगे पानी के अंदर। They can live on land as well as in water due to their ability to breathe through the skin in water and using the nose and lungs on a land. जैसे कि एग्जांपल लेंगे हम फ्रॉग का, तो फ्रॉग पानी में भी ज़िंदा रहते हैं जैसे स्किन के थ्रू ब्रीदिंग करते हैं और जब ज़मीन पे आते हैं तो नोज़ के थ्रू करते हैं। The typical colours of a frog back help it to hide among grasses. कुछ फ्रॉग जो होते हैं उनके कलर्स टिपिकल कलर्स होते हैं जिनके कारण वो ग्रासेस में अपने आप को छुपा पाते हैं। Make a list of the names of some other amphibians you know and study their adaptation. तो एम्फीबियन कुछ एनिमल्स और भी होंगे तो उनके बारे में आप स्टडी कर सकते हो, गूगल पे सर्च भी कर सकते हो। Adaptation in forest and grassland animal. Grassland animals जो होते हैं या फिर फॉरेस्ट में रहने वाले एनिमल्स में किस तरीके का एडेप्टेशन दिखाई देता है वो हम देखेंगे। कार्निवोरस एनिमल जो होते हैं जैसे कि wild dog, fox, tiger and lion have strong legs to run fast and capture their prey. Carnivores means क्या कि जो दूसरे एनिमल्स को खाने वाले एनिमल्स होते हैं कार्निवोर्स, तो इनके जो लेग होते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं जिनके कारण वो फास्ट भाग सकते हैं और उनके शिकार को पकड़ सकते हैं। और दूसरा एक कारण होता है यहाँ पे, या फिर दूसरा एक एडेप्टेशन आपको दिखाई देगा कि उनके जो कैनन टीथ होते हैं वो काफ़ी शार्प होते हैं, पॉइंटेड होते हैं, जिसकी हेल्प क्या होगी कि उसके थ्रू क्या कर सकते हैं वो जो अदर एनिमल जिनके शिकार वो करते हैं उन्हें ईजिली खा सकते हैं। Tigers have padded paws. This enable them to silently stalk their prey and capture it easily. Padded paws means क्या, उनके पैर जो होते हैं नीचे से जो आ, कहेंगे हम पैर जो होता है वो किस तरीके से होता है, पैडेड पॉज होते हैं जिनके कारण वो जब चलेंगे शिकार को पकड़ने के लिए जाएंगे तो वो क्या करते हैं, साइलेंटली धीरे धीरे करके चल के जाते हैं जिसके कारण कोई भी नॉइज़ ना हो। The eyes of predatory carnivores are located in the front of their head. तो जो प्रेडेटरी कार्निवर्स होते हैं उनके जो आइज़ होते हैं वो हेड के ऊपर फ्रंट साइड से ही आपको दोनों आइज़ दिखाई देंगे और इससे क्या होगा कि वो स्पॉट कर पाते हैं अपने शिकार को लॉन्ग डिस्टेंस से भी कि कहाँ पे उनका शिकार खड़ा है। वही अगर हम हर्बेरियस जो होते हैं मीन्स जैसे कि डियर वगैरह होते हैं जो प्लांट्स को खाते हैं हर्बेरियस एनिमल्स, तो उनके जो आइज़ होंगे वो अदर साइड एक दूसरे साइड में, जैसे कि अब ये डियर है तो इसका एक आइज़ जो एक आई होगा वो इस साइड में होगा और दूसरा दूसरे साइड में इस तरीके से होगा। तो हर्बेरियस जो एनिमल होते हैं उनके हेड के एक साइड में एक आई और दूसरे साइड में दूसरा आई होता है।
जिसके थ्रू वो क्या कर पाते हैं, अच्छा सा उन्हें एंगल, वाइड एंगल मिल जाता है देखने के लिए, जो उन्हें किस तरीके से हेल्प करेगा। अगर कोई टाइगर उन्हें पकड़ने के लिए आ रहा है या फिर लायन आ रहा है तो दूर से उनको भी दिखाई दे कि उन्हें कोई पकड़ने के लिए आ रहा है, इसके लिए। Their legs are long and tapering with strong hooves which enables them to run fast taking a long leaps. तो ये उन्हें हेल्प करेंगे कि वो ज़्यादा से ज़्यादा फास्ट रन कर पाएंगे। Their long and freely moving ears can receive sounds from long distance and different direction. तो उनके जो ईयर होते हैं वो क्या करते हैं, लॉन्ग होते हैं एंड फ्रीली मीन्स क्या, वो पूरी तरीके से उन्हें घुमा सकते हैं, जिसके कारण कहाँ से साउंड आ रही है वो एग्जैक्टली उन्हें पता चल जाता है। Deer and black bucks have colour that merge with their surroundings. जो ब्लैक बक्स होते हैं, डियर होते हैं, उनका कलर इस तरीके से होता है कि जहाँ पे वो जंगल में रहते हैं उस सराउंडिंग में वो मर्ज हो जाए या फिर छुप जाए, उस जिसके कारण कि कोई भी अदर एनिमल्स उनके शिकार ना कर पाए। Their teeth are strong for chewing tough plant material. तो ये मोस्टली क्या हर्बेरियस मीन्स क्या होंगे, ये प्लांट्स को ही खाते हैं। नेक्स्ट है एडेप्टेशन इन डेजर्ट एनिमल। अभी डेजर्ट एनिमल में क्या होती है, स्कैरिसिटी ऑफ वाटर मीन्स पानी की कमी होती है। यहाँ पे मोस्टली हमें ऐसे एनिमल दिखाई देंगे कि जिनकी स्किन जो होती है काफ़ी थिक होती है, जो कि, अ, उनके बॉडी से पा-, पानी को लॉस ना हो, अ, होने दे। जैसे कि फॉर एग्जांपल कैमल होता है। Their legs are long with flat and cushion soles. तो इनके जो लेग्स होते हैं काफ़ी लॉन्ग होते हैं, नीचे से फ्लैट होते हैं, कुशन सोल्स होते हैं, जिनके कारण सैंड की जो गर्मी है उनसे उन्हें कोई तकलीफ ना हो। The nostrils are protected by fold of skin. उनकी जो नॉस्ट्रल जो, अ, नाक को होता है वो इस तरीके से होता है कि स्किन उनकी फोल्ड होती है, जिनके कारण जो सैंड वगैरह है वो उनके नाक में ना जा पाए या फिर गर्मी के कारण कोई तकलीफ ना हो। The eyelashes are long and thick. Rats, snake, spider, lizards in desert live in deep burrow during day time and are active at night. क्योंकि दोपहर में वहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, इसके लिए वो क्या करते हैं, अपने ब्यूरो में, अपने बिल में जाके बैठते हैं और फिर नाइट टाइम में जब थोड़ा सा, अ, टेम्परेचर कम हो जाता है तब वो बाहर निकलते हैं अपना खाना ढूंढने के लिए। नेक्स्ट है adaptation in animals of snowy region. तो स्नोवी रीजन में सबसे ज़्यादा एडेप्टेशन यही दिखाई देगा कि वहाँ के एनिमल्स के बॉडी के ऊपर आपको हेयर दिखाई देते हैं जो उन्हें ठंड से प्रोटेक्शन करता है। यहाँ पे एनिमल्स कौन से मिलेंगे, जैसे कि याक है, polar bear, white fox, silver fox, mountain goat, Siberian husky dog, snow leopard वगैरह, ये एनिमल्स वहाँ पे दिखाई देते हैं। वाइट और सिल्वर बॉडी कलर होता है मोस्टली, उनके हेयर जो होते हैं लॉन्ग होते हैं, थिक होते हैं, जो उन्हें क्या करें, करेंगे यहाँ पे स्नोई रीजन में जो स्नो होता है उससे बचने के लिए वो हेल्प करते हैं। तो देखिए यहाँ तक हमने देख लिया लेसन। तो आगे का जो पार्ट है वो हम थर्ड लेक्चर में देखेंगे, तो थर्ड लेक्चर को भी ज़रूर देखिए और अगर अभी तक आपने फर्स्ट पार्ट को भी नहीं देखा होगा तो फर्स्ट पार्ट को भी ज़रूर देखिए। और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।